भाई की करियर पर उठता है सवाल तो श्वेता को होता है बहुत दुग कहा ये 20 साल से चल रहा अब खून खौलता है बेटी नव्या के पॉड़कास्ट में दिल खोल कर कही अपनी बाते जी हाँ इन दिनों बॉलिवुड के शेहनशा मिताब बच्चन की नातिन नव्या नवेली नंदा का पॉड़कास्ट शो वट दे हल नव्या खूब सुर्ख्यों में है खासकर ये शो यूद के बीज काफी पॉपलर है अभी तक इस शो में बच्चन परिवार के सजस्यों ने कई अंसुने किस्सों के बारे में बताया है बीते दिनों जोया बच्चन ने अपने परिवार को लेकर शो में कई खुलासे किये थे वहीं हाली में शो में आमिता बच्चन और जया बच्चन की बेटी श्वेता बच्चन पहुची और नोंने भी अपने परिवार से जुड़े काई खुलासे किये इससे सुनकर आप भी चौक चाहेंगे हाली में शूट किये गए एपिसोड में श्वेता बच्चन ने बताया कि उन्हें फरक नहीं पड़ता जब उनके पिता को लेकर कोई कुछ कहता है वो इससे उदास नहीं होती लेकिन भाई अभिशेग को ट्रोल करने पर उन्हें बहुत दुख होता है नव्यनन्दा के साथ फॉटकास्ट शो में हुई बागचीत के बीच श्वेता ने कहा कि लोग अकसर अभिशेग बच्चन की तुलना अमिताब बच्चन से करते हैं जो कि सही नहीं है उन्हें समझना होगा कि दो अलग व्यक्तियों की बराबरी नहीं की जा सकती श्वेता ने कहा ये बहुत बुरी बात है ट्रोलर्स हर समय अभिशेग पर हमला करते हैं और ये वास्तव में आपके परिवार के सदस्य के लिए परिशान करने वाली बात है जिसे वास्तव वे मेरा खून खौलता है ये वास्तव में मुझे परिशान करता है क्योंकि हो मेरे छोटे भाई हैं और मैं पूरी तरह से उन्हें लेकर प्रोटेक्टिव हूँ श्वेता ने आगे कहा कि अगर अभी शेक को 10 में से 8 नंबर मिलते हैं तो टोलर्स कहेंगे कि अमिताफ बच्चन को पूरे नंबर मिले फिर पेटा कैसे पीछे रहे गया अगर अभी शेक की अचीवमेंट पिता अमिताफ बच्चन से कम है तो इसका ये मतलब नहीं कि उनमें टालेंट की कमी है शो मिश्वेता ने इस बात का भी खुलासा किया कि करीब 20 साल से अभी शेक ये सब चेल रही है जो कि बहुत खट्यापन है पता दे कि हाल ही में अभी शेक बच्चन ने एक पत्रकार के ट्वीर का जवाब देते हुए कमेंट कर लिखा था कि क्या लोग अभी अख़बार पड़ते हैं इसके तुरंत बाद एक यूजर ने अभी नेता को लिखा बुद्धिमान लोग करते हैं आप जैसे बेरुसकार लोग नहीं इसके साथ यूजर ने हसते हुए चेहरे वाले इमोजी भी पोस्ट किये थे इसके बाद अभी शेक ने मजाख्या जवाब में उस शक्स का शुक्रिया अदा किया उन्होंने ये भी बताया ओ, मैं देखता हूँ इस इन्पुट के लिए धन्यवार, वैसे बुद्धी और रोजगार का कोई संबन नहीं है मुझे यकीन है कि आप कारेरत हैं, मुझे ये भी यकीन है कि आप बुद्धी मान नहीं है बता दे कि अभिशेक बच्चन अक्सर इस दरह से किसी न किसी वज़ा से ट्रोल होते हुए दिखाई देते हैं हाला कि वो इंटरनेट पर अपने हूमर से ट्रोलर से निपटते भी नज़राते हैं अभिशेक पर लोगों की च्रोलिंग का कुछ खास असर नहीं पड़ता लेकिन उनकी बड़ी बहन शुएता बच्चन ये सम देख कर काफी दुखी होती है उसका खुलासा भी उन्होंने बेटी नव्या के शो में खुद हिखिया कि बेलेबोर इवनिफोगा